हिंदी लिट्रेचर, क्लास 4, पार्ट 13, गुरु नानक देव हमारे भारत देश में अनेक महापुरुषों ने जन लिया है उन्ही में से एक महापुरुष है, गुरु नानक देव हमें महापुरुषों की जीवन से हमीशा कुछ नग कुछ सीखना चाहिए क्योंकि उनका जीवन हमीशा प्रेड़ना दायक रहा है हमें कुछ को कुछ सिखाता है अगर हम उनके दिखाए हुए माल पर चलते हैं तो हम श्रेश्ट बन सकते हैं गुरु नानक देव सिख धन के प्रतम संस्थापक थे संस्थापक कारते उस संस्था की स्थापना करने वाला सिख धन के स्थापना गुरु नानक देव ने की थी तो चले हम उनके बारे में पढ़ते हैं पार्टेरा गुरुनानक देव। हमारे देश भारत जग प्रस्द्ध है। यहां अनेक संद और महात्मा हुए हैं, जिन्होंने हमें सच्चाय के मार पर चलना सिखाया। साथ ही साथ इन्होंने त्याग, तपस्या, परुकार और अन्मानवे गुनों का विलक्षन परिचर दिया। हमें क्या क्या सिखाया। इन महापोशुप में त्याग, तपस्या, परुकार और अन्मानवे गुनों यानि मानव के अंदर जितने भी गुने उनका अनोखा संस्थापक गुरु नानक देव जी है क्या है उन में से एक है संस्थापक गुरु नानक देव जी का जन पंजाब प्रांत के तल्वंडी नामक अस्थान पर सन 1469 में हुआ था आजकर यह अस्थान नाना काना साहब के नाम से जाना जाता है जो पाकिस्तान में अस्थित है गुरु नानक के पिता का नाम कालूचन और माता का नाम क्रिप्ता देवी था बालक नानक के जन के समय वह अस्थान जहां उनका जन हुआ था अलोकिक जोती से भर उठा अलोकिक मतलब अदबुद अदबुद प्रकाश से वह भर उठा कहा जाता है कि जन लेती समय नानक रोय नहीं बलकि उनके चहरे पर एक समय मुस्कान फैली थी समय मतलब प्यारी से हलकी सी मुस्कान फैली थी माता पिता पुत्र के जन से अत्यन आनंदित थे अत्यन मतलब बहुत और आनंदित खुश बहुत खुश थे उन्होंने इस औसर पर गरीबों को भरपेट भोजन कराया, कपड़े वित्रित किये और घर में कई दिनों तक पूजा पाट चलता रहा वित्रित करते हैं बाटना कपड़े की औसर कपड़े बाटे गरीबों को और कई दिनों तक पूजा पाट चलता रहा नानक के पिता को जोतिशी ने बताया कि यह बालक बड़ा भाग्यवान है जोतिशी का अर्थ होता है ग्रह नक्षत्र इत्यादी को जानने वाला और एक दिन जनता के हेदे पर राज करेगा जोतिशी ने क्या बताया कि यह बालक बहुत ही भाग्यवान हो थी भागशाली और जनता के दिलों में मतलब जनता लोगों के दिलों में यह राज करेगा हर धम के लोग इसका सम्मान करेंगे नानक जब साथ वर्ष के हुगे तो इन्हें पढ़ाई के लिए विद्याले भीचा गया परंतु पढ़ने में उनका मन नहीं लगता था वो साथ वर्ष के हुगे तो उनको पढ़ने के लिए स्पूल भीज आ गया लेकिन उनका पढ़ाई में मन नहीं लगता था सिक्षक द्वारा पढ़ाया गया पाट उन्हें नीरस और व्यक लगता था जो भी उसे टीचर्स पढ़ाते थे उसे नीरस मतलब बिना ध्यान के बिना कुछ मन के और विकार लगता था अता पिता ने उन्हे पशू को चराने का काम सौब दिया दूसरी दिन वे पशू को चराने के लिए ले जाने लगे पशू चरने लगते तो नाना आख बन करती इश्वर के चिंतन में डोग जाते थे पशु जब चरने लगते तो नाना इश्वर का चिंतन करते यानि इश्वर का ध्याद करते एक बाल पिता ने कुछ समान खरिदने के लिए उन्हें पैसे दिये नानक ने पैसे गरीबों को खाना खिलाने में खर्च कर दिये और घर आकर बोले पिता जी मैं सच्चा सौदा कर आया यह घटना जहां घटी थी आज भी वह अस्थान सच्चा सौदा के नाम से जाना जाता है कहां जाता है कि नानक देब एक बार मक्का गैब जो मुसल्मानों का प्रसिप तीत अस्थान है तीत अस्थान मतलब पवित्र अस्थान मक्का मदीना के बाले में आपने सुना होगा जहां पर मुसल्मान अपना तीत अस्थान के लिए जाते हैं वहाँ वे काबा की तरफ पैर करकर सो गए काबा का अर्थ होता है अरब देश के मक्का नगर में सिर्थ मस्जद वो एक मस्जद की तरफ पैर करकर सो गए हच करने आने वाला कोई भी यात्री काबा की तरफ पैर करकर नहीं सोता था हच कहत होता है काबा की यात्रा एक मुल्ला वहां आया और बोला तुम कैसे आद्मी हो हच करने आय हो और यह भी पता नहीं कि खुदा के घर की तरफ पैर करके नहीं सोना चाहिए गुरु नानक ने शांती से उससे कहा अरे भाई जिस और खुदा का घर ना हो उस तरफ मेरे पैर कर दो मुल्ला ने अत्यन्त क्रोध नजरों से अतला बहुत ही गुस्ते भरे आखों से देखा और उनके पैर घसीट कर दूसरी तरफ कर दिये मुल्ला की आश्यर का ठिकाना ने था मुल्ला जो था आश्यर हो गया चौक लिया क्यों चौक लिया जब उसने देखा कि जिस तरफ उसने यात्री के पैर किये थे काबा भी उसी तरफ दिखाई दे रहा था मुल्ला आश्यर हो गया क्योंकि जिस तरफ उन्हों ने नानक के पैर किये थे उसी तरफ भी खाबा भी दिखाई दे रहा था यह देखकर उसे गोर आश्यर हो तो मुल्ला को बहुत आश्यर हो वह समझ गया कि यह कोई पहुचा हुआ फकीर है उसने उससे शमा मांगी गुरु नानक देव का उबदेश्ट सर्वधन समभाव का था वे लोगों से अपने विचारों का प्रचार करते हुए कहते थे पूरा संसार एकी इश्वद्वारा रचित यानि पूरा संसार एकी इश्वद्वारा बनाया हुआ है और सभी मनुष्यों को उसी इश्वनने रचाया और उसी एक इश्वनने सभी मनुष्यों को रचाया वर्ण जाती आदी के बेद मनुश्यों ने बनाये वर्ण मतलब रंग रंग जाती बेदभाव किसने के मनुश्यों ने बनाये ईश्वर ने सबको एक ही बनाया था लेकिन मनुश्य ने रंग बेदभाव से सबको अलग कर दिया ईश्वर निराकार है इश्वर निराकार है, मतलब बिना आकार वाला है, इश्वर को किसी ने देखा नहीं है न, तो इश्वर बिना आकार वाला है, वो प्रती एक जीव में और प्रती एक जगा है, हमें प्रवित्रता और सयम से रहना चाहिए, तथा उनका ध्यान करना चाहिए, हमें प्रवित्र परिश्रम करना चाहिए और परिश्रम की कमाई खानी चाहिए हमें हमेशां जो हम परिश्रम करते उसी कमाई खानी चाहिए गुरु नानक के उपदेश गुरु ग्रंत साहब में संकृत है गुरु गरंत में सारे आपको गुरु नानक की जितने उपदेश हैं वो सारे उपदेश मिलेगे जो सिखध्याम का प्रमुक धैम गरंत है जो वो सिखध्याम का प्रविक धैम गरंत है 77 वर्श की अवस्था में सन 1539 इमें इनकी मित्यु हुई जीवन मूल, महापोर्शों का जीवन हमें प्रेधना देता है, जितने में महापोर्शें उनका जीवन हमें प्रेधना देता है, हमें उनके जीवन से कुछना कुछ सदैत सीखना चाहिए